हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं fever के बारे में, यानी कि बुखार के बारे में, जिसे मेडिकल की भाषा में pyrexia बोलते हैं। Fever में हम देखेंगे कि fever के कारण क्या होता है आने का, काजेस क्या हैं, उसके Sign Symptoms क्या हैं और fever का treatment क्या है। इन सारी बातों को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Fever जो होता है वो एक बॉडी टेम्परेचर जब हमारी बॉडी का बढ़ जाता है एक एवरेज बॉडी टेम्परेचर से, तब उसे हम fever कंसीडर करते हैं। जैसे कि जो बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 98.6 फ़ारेनहाइट या 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इससे जब ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो उसे हम fever कंसीडर करते हैं। Fever में भी बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं और बहुत सारे टाइप होते हैं। Fever के टाइप को हम इस वीडियो में नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो भी एक बड़ा टॉपिक है। अगर आपको उस पर वीडियो चाहिए तो आप comment करके बता सकते हैं। तो Fever जब सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो उसे हम Fever बोलते हैं। और हाई Fever हम उससे बोलते हैं जब 39.4 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो जाता है तो उसे हम हाई Fever कंसीडर करते हैं। और 40.5 से 41.1 डिग्री सेंटीग्रेड जब हो जाता है तो उसे हम हाई Fever कंसीडर करते हैं, वेरी हाई Fever. और जब हाइपरथर्मिया की कंडीशन होती है, हाइपर Pyrexia होती है, तब बॉडी का टेम्परेचर 41.1 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा हो जाता है। तो इस तरीके से हम टेम्परेचर के बेस पर भी Fever को बोल सकते हैं कि वो हाई Fever है या नॉर्मल Fever है या वो हाइपरथर्मिया या हाइपर Pyrexia है। नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं Fever के काजेस को, क्या कारण होते हैं जो Fever आ जाता है। फ्रेंड्स, तो Fever तो कोई डिजीज़ तो है नहीं, Fever जो है वो एक Symptoms है। तो Fever किसी भी बीमारी की वजह से या बॉडी में कोई प्रॉब्लम है उसकी वजह से Fever हमें आता है। जैसे कि मान लीजिए आपने कोई वैक्सीन ली है तो उससे कुछ रिएक्शंस बॉडी में होंगी तो उससे Fever आ जाता है, तो वो भी एक कारण हो गया, वैक्सीनेशन एक कारण हो गया Fever आने का। नेक्स्ट जो है वो है over heating of the body या डिहाइड्रेशन। जैसे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है किसी कारण से तो भी हमें Fever आ जाता है, या फिर डिहाइड्रेशन, हम कम पानी पीते हैं उस कंडीशन में भी Fever हो जाता है। और रूमेटॉइड अर्थराइटिस जो होती है, जो अर्थराइटिस है उसमें भी इन्फ्लामेशन हो जाता है जॉइंट्स में, तो उस कंडीशंस में भी Fever आ जाता है। या कोई हम मेडिकेशंस ले लेते हैं उसकी भी वजह से साइड इफेक्ट हमें Fever आ सकता है। या कैंसर पेशेंट्स को भी Fever आ जाता है। या कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ है, बॉडी के अंदर कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ है तो वो भी Fever का कारण बन सकती है। कोई ड्रग एब्यूज है, हमने कोई गलत ड्रग ले ली है या ओवरडोज ले ली है तो उस वजह से भी Fever देखा जा सकता है। एल्कोहल के विड्रॉवल में भी Fever देखा जाता है। और वायरल इन्फेक्शन कोई बॉडी में हो जाता है उस कंडीशंस में भी Fever आ जाता है, जैसे कि कोविड में, कोरोना वायरस में या और भी बहुत सारे वायरस हैं, डायरिया के वायरस हैं, बहुत सारे वायरस होते हैं जिससे Fever आ जाता है। साइनोसाइटिस से भी Fever की कंडीशन बन सकती है। आपको अगर चिकन पॉक्स है तो उससे भी Fever आ जाता है। और मलेरिया के केस में भी Fever आ जाता है जिसे Malaria fever बोलते हैं। और जो निमोनिया होती है ये भी एक बैक्टीरियल डिजीज है, इस अगर आपको निमोनिया है किसी को तो उससे भी Fever के लक्षण देखे जाते हैं। कोई यूरिनरी ट्रैक्ट में, आपकी कोई पेशाब नली में या कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम में कोई दिक्कत है तो उस वजह से भी fever आ जाता है। और गैस्ट्रो इंट्राइटिस से आपको, अगर आपको इन्फ्लामेशन है गैस्ट्रो इंटेस्टाइन ट्रैक का, तो उसमें भी आपको fever आ जाता है। या कोई इन स्किन का इन्फेक्शन है उसमें भी fever आ सकता है, या कोई सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़, कोई एसटीडी है तो उसमें भी fever देखा जाता है। तो बहुत सारे बहुत सारे ये तो मैंने यहाँ पे आपको एक लिमिटेड नंबर में बताया है, बाकी बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिन जिससे ये सिम्टम fever आ जाता है। नेक्स्ट जो है वो हम देखने वाले हैं fever के Sign और Symptoms को। तो fever जब आता है तो हम हमारे जो बॉडी में चेंजेस होते हैं, जैसे कि रनी नोज, हमारी जो नाक है वो बहने लगती है, या हमारा गले में खराश बन जाती है, या हमारे जॉइंट्स पेन होने लगते हैं, हमारे जॉइंट्स में दर्द होने लगता है, हमारी मसल्स हमारी बॉडी में दर्द होने लगता है, या हमारी आँखें जो हैं वो दर्द होने लगती हैं, उसमें रेडनेस आ जाती है, और हमें जुकाम हो जाता है, हमें ठंडी लगती है, हमें वोमिटिंग और नोजिया, हमें उल्टी आने लगती है, या हमें उल्टी आने की कंडीशन महसूस होती है, या हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, या हमें चक्कर आने लगते हैं। जैसे कि जब ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है उस कंडीशन में हमें चक्कर भी आने लगते हैं fever के केस में, हमें ठंड लगती है और हम कांपने लगते हैं, शिवरिंग और चिल्स भी देखी जाती है, स्किन पेल हो सकती है और हमें पसीना भी ज़्यादा आने लगता है, प्रोफ्यूज स्वेटिंग बढ़ जाती है और हमें थकान होती है, और कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी इसकी वजह से हो जाती है, क्योंकि बॉडी जो है वो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है fever में, तो बैक्टीरिया के भी इन्फेक्शंस के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट जो है वो है कि fever जो है वो बॉडी में कैसे आता है, कौन सी ऐसी रिएक्शंस मैकेनिज्म होती हैं ताकि बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। जैसे कोई माइक्रोब्स है, कोई टॉक्सिन्स है, या कोई अदर साइटोकाइनिन इंड्यूसर्स है जो कि एक एक्सोजेनस पायरोजेंस की तरह एक्ट करेगा, वो हमारी बॉडी में जब आ जाता है तब जो पायरोजेनिक साइटोकाइनिन्स होते हैं जैसे कि इंटरल्यूकिन वन, इंटरल्यूकिन सेकेंड या टीएनएफ जो होते हैं वो मोनोन्यूक्लियर सेल्स से हमारे ब्लड में आ जाते हैं बाया सर्कुलेशन। तो वो जब ब्लड में आ जाते हैं तो वो एंटीरियर हाइपोथैलेमस में पहुंचते हैं, वहाँ से पी जी ई टू यानी प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू सिक्रीट होता है, जो कि जो थर्मल सेट होता है हमारी बॉडी का, जो टेम्परेचर सेट पॉइंट होता है उसको वो चेंज कर देता है। तो alteration in autonomic heat loss या प्रिजर्वेशन मैकेनिज्म को वो डिस्टर्ब कर देता है और वो जो टेम्परेचर सेट पॉइंट था उससे ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता है और हमें fever आ जाता है। इस कंडीशंस में ऐसा हो जाता है कि एक प्रोसेस होती है जिससे हमें इस तरीके से fever हो जाता है। नेक्स्ट जो है वो हम देखने वाले हैं fever के Treatment को, मतलब Pyrexia को जो Treatment क्या होता है। नॉर्मली हम पहले देखेंगे जो cold fever होता है, जो flu आ जाता है, इन्फ्लुएंजा जिसे हम बोलते हैं, नॉर्मल जो वायरल fever होता है, उसमें कोई ज़्यादा Treatment नहीं है, उसमें सिर्फ एक सिम्टोमेटिक Treatment होता है और एक तीन से पाँच दिन या पाँच से सात दिन के या तीन दिन तक वो fever रहता है और जब उसकी साइकिल पूरी हो जाती है तो वो अपने आप भी सही हो जाता है। इसमें हमें रेस्ट की ज़रूरत होती है जो मेन है, और प्लेंटी ऑफ लिक्विड्स, मतलब हमें ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत होती है, जैसे हम ओ आर एस ले सकते हैं, बॉडी में डिहाइड्रेशन हुआ तो हम ओ आर एस ले सकते हैं, और जैसे कि हमें लिक्विड डाइट इसमें प्रेफर करनी चाहिए। और कुछ एंटीवायरल ड्रग्स भी हैं जैसे कि एसेल्टामिविर है, जिसे मार्केट में जो है टेमी flu के नाम से भी आती है सेवेंटी फाइव एम जी में। ये टेमी flu ब्रांड के नाम से मार्केट में आती है। ये एक एंटीवायरल ड्रग्स है, इसका भी यूज किया जाता है, लेकिन आपको ये ड्रग्स खुद से नहीं लेनी है, doctor की एडवाइस पर ही लेनी है। नेक्स्ट जो है वो है जाना जानामिविर। जानामिविर जो होती है वो रेलेंजा के नाम से मार्केट में आती है, ये भी एक एंटीवायरल ड्रग्स है। इसको भी जब हमें वायरल की वजह से, वायरस की वजह से fever होता है तो उसमें इसको यूज किया जाता है। नेक्स्ट जो है वो है, जैसे fever जब हमें होता है तो हमें उसमें पेन भी होता है, तो उस कंडीशंस में तो fever में तो हम पैरासीटामॉल का यूज़ करते हैं फाइव हंड्रेड एम जी या सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एम जी भी आती है, जैसे डोलो आती है या फिर पैरासिप जैसी ब्रांड्स आती हैं मार्केट में, इनका यूज़ किया जाता है fever को कम करने के लिए। और साथ में जब हमें दर्द भी होता है तो उस कंडीशंस में हम एसिलोफिनेक हंड्रेड एम जी का भी यूज कर लेते हैं, या डाइक्लोफिनेक पोटेशियम और पैरासीटामॉल का जो कॉम्बिनेशन आता है डोल पी के नाम से, उसको भी हम यूज कर सकते हैं, जिसमें हमारा दर्द भी कम हो जाएगा और टेम्परेचर भी, बॉडी का जो fever है वो भी कम हो जाता है। नेक्स्ट जो है वो है nimesulide hundred M G drugs का भी यूज हम इसमें कर लेते हैं। सिप्ला कंपनी की आती है निशिप के नाम से हंड्रेड एम जी में, तो इन ड्रग्स को हम यूज करते हैं fever की कंडीशन में। नेक्स्ट जो है वो कुछ एंटीबायोटिक्स होती हैं जो हम fever में यूज करते हैं, जैसे कि सिफ्ट्राक्सिन जो होती है वो मोनोसेफ के नाम से आती है। यहाँ पे इसे हम आई वी I am दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं, ये बहुत ही फेमस ब्रांड है। तो ये एंटीबायोटिक्स का यूज जनरली किया जाता है fever की कंडीशन में। इन्हें हम एडल्ट में और चिल्ड्रन दोनों में यूज़ करते हैं। और एक सिफिडॉल के नाम से भी आता है, सिफी सिफ्ट्राक्सिन, जिसे हम बच्चों में यूज़ करते हैं, कुछ ड्रॉप्स भी आते हैं। तो एंटीबायोटिक्स जो हैं वो हम यूज़ करते हैं fever में। नेक्स्ट जो एंटीबायोटिक है वो सिफिक्सिम है, ये भी काफ़ी यूज होती है fever के केस में। और नेक्स्ट जो है एंटीबायोटिक्स वो है एजिथ्रोमाइसिन 250 एम जी, और ये 500 एम जी में भी आती है मार्केट में, एजी के नाम से आती है, एजिथ्रोमाइसिन भी के नाम से आती है 250 एम जी में, जो कि एक गले में मान लिया जाए आपको रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में कोई दिक्कत है या यूटीआई में कोई दिक्कत है तो एक एंटीबायोटिक यूज की जाएगी, उसमें भी एजिथ्रोमाइसिन का यूज किया जा सकता है। तो जो नेक्स्ट है वो है एसिडिटी। जैसे हमें fever आता है, हमें वोमिटिंग होती है, हमें पेट में जब गैस बनती है, कोई एसिड बनता है, तो उस कंडीशंस में कौन सी ड्रग्स यूज होती हैं, तो उसमें हम पेंटोप्राजोल का यूज़ कर लेते हैं। जैसे कि पेंटोसिड फोर्टी के नाम से आती है, पेन फोर्टी, पेन ट्वेंटी, काफ़ी सारी ड्रग्स आती हैं। तो इसमें पेंटोप्राजोल टेबलेट्स होती है जो कि एंटी एसिड का वर्क करती है और जो हमारे पेट में एसिडिटी और गैस बननी है इसको ये ख़त्म करती है। नेक्स्ट है रेनिटिडिन, ये भी रेंटेक वन फिफ्टी, वन हंड्रेड फिफ्टी के डोज में भी मार्केट में आती है, इसका भी यूज कर सकते हैं, किसी एक टेबलेट का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट जब हमें वोमिटिंग होती है, नोजिया महसूस होता है, तो उसमें हम मेटाक्लोप्रोमाइड का यूज़ कर देते हैं, जो कि एक एंटी इमेटिक ड्रग्स है, जो कि हमें उल्टी होने से बचाती है और ये मार्केट में पेरीनार्म के नाम से आती है। नेक्स्ट हम देखते हैं जब हमें fever आता है तो हमें वीकनेस, थकान, फटीग भी महसूस होता है, तो उस कंडीशंस में हम मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स का मिक्सचर ले लेते हैं। जैसे कि मार्केट में ये मल्टी एक्स के नाम से भी आती है, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और मल्टीविटामिन्स होते हैं और मल्टी मिनरल कैप्सूल्स होते हैं, इनका यूज़ कर सकते हैं हम जब हमें वीकनेस, कमजोरी महसूस होती है। नेक्स्ट जो है वो है मिथाइल कोबालामिन, इसके इंजेक्शन्स आते हैं, ये भी हम मिकोबालामिन के नाम से भी आते हैं, इसे हम मार्केट में यूज कर लेते हैं। और जो मिथाइल कोबालामिन और मिकोबालामिन होता है वो एक सेम चीज़ होती है, सिर्फ नाम का डिफरेंस है। मार्केट में मिथाइल कोबाल के नाम से इंजेक्शन आते हैं, इसका यूज़ किया जाता है। और हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमें पानी पीना चाहिए अगर वायरल कंडीशन है, और ओ आर एस जो है वो हमें वायरल कंडीशन है या नॉर्मल कंडीशन में भी fever है तो हमें ओ आर एस लेना चाहिए, जिससे हमारे वाटर लॉस जो होता है बॉडी से, जो डिहाइड्रेशन होता है वो रिहाइड्रेट हो जाता है, उसकी कमी पूरी हो जाती है, और जो इलेक्ट्रोलाइट बॉडी से निकलते हैं उसकी भी कमी पूरी हो जाती है। इसीलिए हमें ओ आर एस जो है fever की कंडीशन में लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये fever के बारे में था, काजेस, Symptoms, साइंस और उसके Treatment को हमने देखा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दें। Thank you.